नमस्कार किसान भाईयो आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल वुजूबावा इंफोटेक पर मैं वुज़धाकड आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूँ किसान भायो आज जो आप देख रहे हैं मैं एक ऐसी मसीन के बारे मैं आपको बताना चाह रहा हूँ जो किसानों को इस समय काफी पसंद आ रहे हैं और दोस्तों जिसे कि आप सभी किसान भाय जानते हैं कि इस समय वर्तबान समय में जो मजदूरों को लेकर हम काफी चिन्तित रहते हैं कि मजदूर जो है समय पर मिलते नहीं है और हमारी खेती बाड़ी का काम है वह समय से हो नहीं पाता है तो हम सीजन में बहुत पिछड जाते हैं तो किसान भाई यह जो मसीन देख रहे हैं यह पटेल करशी फार्म चापा खेड़ा और जहां से मैं आपको बता रहा हूँ जो मसीन आप देख रहे हैं यह लहसुन ग्रीडिंग करने की मसीन लहसुन काटने की मसीन उसके साथ दोस्तों इसमें सभी प्रकार की जो जिन्स रहती है हमारी उसको ग्रिडिंग किया जा सकता है उसको व्यवस्ति तरीके से हम ग्रिडिंग कर सकते हैं तो दोस्तो आज के इस वीडियो में मैं आपको लहसुन की कली के बारे में बताना चाहूँँआ कि दोस्तो अभी वर्तबान समय में जब हम लहसुन लगाते हैं DC लहसुन हो, G2 हो, या फिर Ambreta हो, कोई सी भी लहसुन हो तो इसमें हम कुछ ही समय में जो है कली कर सकते हैं और दोस्तो वह भी बिना नुकसान के दोस्तो नुकसान की मैं यहाँ पर इस मसीन की गैरेंटी ले सकता हूँ क्योंकि दोस्तो इस मसीन को मैं लाइव चलते हुए देखा है इसमें एक प्रतिशत भी नुकसान हमें देखने को नहीं मिला है दोस्तो बकाय शर्त यह रही कि हम जो लहसुन जो मशीन में डालने वाले हैं इसमें करीबन दो से तिन धूप लहसुन की लगने जरूरी होती है तो दोस्तो चलिए हम वीडियो चुरू करते हैं तो इसी प्रकार की जानकरीय पाने के लिए हमारे यूटीड चैनल को आज ही सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा ज़्यादा लाइक करें किसान बाइक करें टाकि वो भी जानकरी से अवगत हो जाए तो किसान में यह वीडियो में जो आप देख रहे हैं यहां पर सर्विस दे रही है और दोस्तो पाँच मिनिट में हमें एक क्विंटल लेसन की कली करके यह हमें दे रही है तो किसान भ्यों बहुत ही जादा बैनिफिट किसान भ्यों को यहां पर इस मसीन से मिल रहा है और दोस्तो सिर्फ इससे cutting ही नहीं होती सिर्फ इससे gridding ही भी नहीं होती बाकि सभी धानों की gridding हो जाती है जैसा कि हम चाहते हैं कि यदि गेहों की gridding करना है तो गेहों gridding हो जाएंगे स्वाइबिन ग्रीडिंग हो जाएगा और दोस्तो ऐसे सभी प्रकार के जो धान हैं हम इससे ग्रीडिंग कर सकते हैं बगाई शर्त यह रहेगी कि सभी धान के इसाब से हमें छनने को इस पर चेंज करना रहेगा तो किसान भाई यो बहुत ही जादा और पयुत ही एक्टेक्टि जो यह कारी हमें करके देती है सबसे बड़ी बात यह है कि समय की यहां पर हमें बचति इसमें हो जाती है दोस्तो इस मसीन को हम कुए पर भी चला सकते हैं उसका रिजन यह है दोस्तो कि इसको हम टेक्टर के पिछे सेट कर सकते हैं जिसा कि हम टेक्टर की पीचे इसको कडेक्ट कर सकते हैं और दोस्तों अगर वहां पर खेट पर हमें अगर विद्यूत मिलती हैं तो वहां पर इसको हम मोटर से भी ऑपरेट कर सकते हैं तो दोस्तों इसमें दोनों तरफ का सिच्टम रहता है आप जिसा भी चाहे यूश कर सक की है तो आप डिस्पिक्शन में दिएगे नंबर से जो एक्ट सकते हैं दोस्तों इसके साथ इसमें हम ऑनिंअ ग्रीडिंग कर सकते हैं सबसे बड़ी बात यहे हैं कि यहां पर अगर हम ओनिंअ गुरीडिंग करना चाहे है चोटा गोल्टी माल जो अगर को लाइक करें एक किसान भाइक सा शेर जरू करें और दोस्तों यदि आप चैनल पर पहली बार आए हैं और इसी प्रकार की जानकरिया चाहते हैं तो आप अपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर ले पास आए बेल आइकन को प्रेस कर ले ताकि हर एक छोटी मुटी अपडेट में आपको तुरंत वीडियो के माध्यम से पहुचाता रहा हूँ चलिए दोस्तों अब दीजिए जाज़त मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई जान करेगी साथ ज हूँ